हेलो नमस्कार प्यारे बच्चों, अभी इस video में हम LCM and HCF of five one zero and ninety two कैसे फाइंड करें यह सीखेंगे विथ पॉपुलर मेथड। तो सर्वप्रथम हमें इनके फैक्टर कर देने हैं। फैक्टर करने के लिए हमें अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना होगा। दो तीन पाँच सात, ये एक से लेकर दस तक के प्राइम नंबर है। सर्वप्रथम हम दो से भाग करेंगे। कितनी बार चला गया? दो बार और आपका पाँच बार और पाँच बार। अब यदि इसको हम ध्यान से देखें तो ये आपका दो से विभाज्य नहीं है। देखिए दो से कौन सी संख्या विभाज्य रहती है, एक नियम याद कर लो, इससे आप अपना कैलकुलेशन कई गुना फास्ट कर सकते हैं। यदि किसी संख्या का इकाई अंक क्या हो, ज़ीरो दो चार छः आठ, इनमें से कोई हो तो वह संख्या दो से विभाज्य रहती है। तो इसका इकाई अंक देखा पाँच है, यानी इनमें से नहीं, मतलब ये आपका दो से विभाज्य नहीं। तीन का चेक किया, अंकों का योग करने पर यदि तीन से विभाज्य है तो वो संख्या भी विभाज्य होगी। पाँच प्लस पाँच प्लस दो बारह आ रहा, तीन से विभाज्य मतलब ये आपका तीन से विभाज्य। तो इसमें हमने दो सौ पचपन में तीन का भाग कर दिया, कितना आ गया? तीन आठा चौबीस और पाँच त्री पंद्रह, यानी पिचासी आ गया। ठीक है, अब इसमें देखा तो ये तीन से विभाज्य नहीं है, लेकिन पाँच से विभाज्य कितनी बार? एक बार और सात बार। अब आगे के प्राइम नंबर कौन से होते हैं आपके? ग्यारह, तेरह, सत्रह और उन्नीस। तो सत्रह एक प्राइम नंबर है, तो सत्रह में सत्रह का डिवाइड आपका एक बार। तो पाँच सौ दस के हमारे पास फैक्टर क्या आ गए? दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह। बानवे की बात करें तो इसमें हमने दो का भाग दिया, कितनी बार चला गया? चार बार और छः बार। फिर इसमें दो का भाग दिया कितना? दो बार और तीन बार। तेईस आपका एक प्राइम नंबर। आगे के प्राइम नंबर कौन से हैं? तेईस और उनतीस। तो तेईस में तेईस का भाग दिया, आपका एक बार चला गया। तो बानवे के फैक्टर क्या आ गए? दो गुणा दो गुणा दो और आपका तेईस। हमें क्या चाहिए? अपना H C F and L C M. तो देखिए एच सी एफ में क्या लेना है? कॉमन फैक्टर लेना है। इसको याद रखने की ट्रिक, इसका फुल फॉर्म याद करो, क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी केवल कॉमन फैक्टर लेना है। उसमें भी ध्यान क्या रखना है? न्यूनतम घात का कॉमन फैक्टर। यहाँ लिख देते हैं न्यूनतम घात का सी एफ। ठीक है, तो देखिए दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है, दो गुणा दो है, इसका मतलब क्या है? दो की घात दो है। या जहाँ पर आपका कॉमन फैक्टर भी हो और कम से कम बार जहाँ आ रहा उसको लेंगे। देखिए कॉमन फैक्टर क्या होता है, पहले इस बात को समझिए। ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी हो यहाँ भी हो, दो यहाँ भी है यहाँ भी, मतलब ये आपका कॉमन फैक्टर है। तो कम से कम दो आपका दो दो आपका कहाँ आ रहा है? यहाँ आ रहा है। कितनी बार आ रहा है?
एक बार आ रहा है, ठीक है, यहाँ दो आ रहा है, यहाँ दो आपका एक बार है, यानी ये क्या है, दो की घात दो है, ये दो की घात एक है। तो न्यूनतम घात कितनी है दो की, यहाँ पे जो कॉमन फैक्टर उसकी कितनी है, एक है, ठीक है। ऐसे घात के रूप में भी लिख सकते हैं। तो आपका HCF आ गया। LCM में देखिए क्या करना है, अधिकतम घात का फैक्टर लेना है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा बार जो फैक्टर आ रहे हैं उसको लेना है और सभी फैक्टर लेने हैं। तो दो देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी दो, ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, दो दो बार आ रहा है, यहाँ दो आपका एक बार है, या दो की घात अधिकतम घात कितनी है, दो की घात दो है, ठीक है। तो ये हमने ले लिया, ओके, दो ले लिया तो इसको काट दो। उसके बाद देखिए तीन आपका केवल एक ही जगह है, पाँच एक ही जगह है, उसके बाद सत्रह एक जगह है, तेईस भी आपका एक ही जगह है। ये अब इन सब का गुणा कर देते हैं तो कितना आ गया, तेईस हज़ार चार सौ साठ आ गया, ओके। तो इस तरीके से हमारा आसानी से है जो LCM and HCF हमें मिल जाता है।